So welcome to our YouTube channel. तो चलिए जी देखते हैं न्यूज़ में क्या चल रहा है। कल क्या हुआ, Nagaland के अंदर आर्मी ने और असम राइफल्स ने मिलकर एक ऑपरेशन किया। उन्हें ऐसा लगा कि एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पर, यानी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो वहाँ पर अपना राज चाहती है Nagaland के अंदर, जिसका नाम है N S C N, National Socialist Council of Nagaland. तो उन्हें लगा कि कुछ मेंबर्स जो इस ऑर्गेनाइजेशन के हैं, जो कुछ गतिविधि कर रहे हैं, गलत गतिविधि करने वाले हैं उस इलाके में, इनको मारने के लिए आर्मी ने और असम राइफल ने एक ऑपरेशन चलाया। लेकिन एक्चुअल में क्या हुआ, वो जो वैन थी जिसमें लोग सवार थे वो इन इस ऑर्गेनाइजेशन की नहीं थी। असल में वो कुछ लोगों की थी जो कोल माइंस में से काम करके वापस लौट रहे थे। ठीक है, वो कौन सी ट्राइब के थे व्यक्ति जिनकी मृत्यु हुई है? वो थे कोन्याक ट्राइब के। ठीक है, तो अभी हम ये समझते हैं कि Nagaland के अंदर इस, इस ट्राइब का ऐसा क्या रोल है। ठीक है, आप अगर भारत का मैप देखोगे तो इसमें आप यहाँ पाओगे अरुणाचल प्रदेश और यहाँ पर क्या हमारा Nagaland. तो Nagaland में सबसे ऊपर की साइड एक डिस्ट्रिक्ट लाई करता है इस जगह पर, जिसका नाम क्या है, मोन डिस्ट्रिक्ट। तो इस मोन डिस्ट्रिक्ट में एक ट्राइब रहती है जो कौन सी है, कोन्याक ट्राइब। अब जो ये कोन्याक ट्राइब है, लगभग तीन लाख लोग हैं, इसकी पॉपुलेशन कुछ ज़्यादा नहीं है। इनमें एक प्रैक्टिस होती थी पहले, इनके बारे में जानते हैं थोड़ा। इनमें एक प्रैक्टिस होती थी कि जब ये किसी दुश्मन पे वार करते थे ये वाली ट्राइब, तो ये क्या करते थे, उसके हेड को हंट करते थे, यानी सर पे वार करते थे उसके, उसको पकड़ने के बाद उसके सर को कलम कर देते या कोई भी ऐसा एक्ट करते थे जिससे कि उसके हेड को हिट किया जाए। फिर ये प्रैक्टिस भारत सरकार ने बंद करवाई उन्नीस सौ अस्सी के करीब। तो ये लास्ट ट्राइब थी जिसने ये प्रैक्टिस गिव अप की, ये, ये प्रैक्टिस करना छोड़ दिया, यानी लोगों के सिर पे वार करना छोड़ दिया। इस ट्राइब की एक लैंग्वेज है कौन सी, वुंचू लैंग्वेज। ठीक है, अभी मेन केस हुआ था क्या कि आर्मी और असम राइफल को गलती से ऐसा लगा कि वो लोग इस ऑर्गेनाइजेशन के जो बैंड है, तो आर्मी तो अटैक करने वाली थी इन पे, लेकिन असल में वो कुछ ट्राइब थे, कुछ जनजाति के लोग थे। कौन से जनजाति के, कोन्याक जनजाति के, जो कि सिर्फ एक कोल माइन से काम करके वापस लौट रहे थे। तो देखा जाए तो ये आर्मी का एक बहुत बड़ा फेल्योर है यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर असम राइफल्स भी लिखा गया है। असम राइफल क्या है, ये पार्ट है एक सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स। जो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स है वो होम मिनिस्ट्री के अंडर होती है, होम मिनिस्ट्री। तो एक किलस, एक किस्म की पुलिस फोर्स है जो कि सेंटर के अंडर काम करती है। और इस असम राइफल का मेन काम क्या है, इस बॉर्डर को सिक्योर करना पूरे, इस वाले बॉर्डर को, क्योंकि यहाँ पर क्या है म्यांमार, थोड़ी देर में म्यांमार के ऊपर भी आते हैं। यहाँ पर क्या है म्यांमार है, इस बॉर्डर को पूरे को सिक्योर करना किसका काम है, असम राइफल का। और army all over the India काम कर सकती है। तो आर्मी और असम राइफल ऑपरेशन कर रहे थे इस इलाके में, Nagaland में, और यहीं पे ये इनसे बहुत बड़ी चूक हो गई। तो इसी के रिगार्डिंग होम मिनिस्ट्री ने एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम का गठन किया है, जिससे ये देखा जाएगा कि कहाँ पर गलती रही इन दोनों से।
ठीक है भाई, देखा जाए इन्होंने सफाई में कहा है आर्मी ने कि भाई जो वैन थी जो आ रही थी जिसमें लोग थे, तो इन्हें इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन मिली थी कि भाई उसमें इस ऑर्गेनाइजेशन के लोग हैं, लेकिन ऐसा नहीं था। अब देखिए यहाँ पर एक बात छिड़ती है, यहाँ पर आप देख सकते हो जिक्र हो रहा है armed forces special power act AFSPA के बारे में। अब क्या है, डिमांड हो रही है कि इसको रिपील कर दिया जाए, हटा दिया जाए। असल में क्या है, यह है armed forces special power act 1958। अब Nagaland के ऊपर आते हैं। यहाँ पर जैसे मैं आपको बता रहा हूँ ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये क्या चाहती है कि Nagaland को एक अलग से देश घोषित कर दिया जाए। तो जब भारत आज़ाद हुआ 1947 के करीब से, तब से ही Nagaland के लोग थे जो नागा ट्राइब्स, वो डिमांड कर रही थी अलग से एक सेपरेट Nagaland बनाई दिया, बना दिया जाए, जो कि एक आ, सिर्फ एक अलग से अलग कंट्री होएगी इंडिया से अलग, ठीक है। और उसमें कितनी ट्राइब्स है, लगभग 16 ट्राइब है, यानी 16 ऐसी जनजातियां हैं Nagaland में जिनको नागा ट्राइब्स कहते हैं। उनमें से एक कौन सी है, कोन्यक ट्राइब। तो ये क्या चाहती है सोलह ट्राइब्स कि एक अलग से देश बनाया जाए Nagaland, ठीक है। तो उनमें से एक ऑर्गेनाइजेशन है ये। तो ऐसा चल रहा था उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद। तो फिर भारत सरकार ने क्या किया कि आर्मी के पास कुछ कुछ स्पेशल पावर होनी चाहिए कि अगर कोई इंसर्जेंट, कोई नागा अगर इंसर्जेंसी हो रही है, यानी अगर कोई इन सोलह ट्राइब्स में से कोई ग्रुप अटैक कर रहा है आर्मी के ऊपर या फिर पुलिस के ऊपर, तो उस रिगार्डिंग आर्मी के पास कुछ स्पेशल राइट होने चाहिए, जो कौन सा है, एफसा। ये क्या है, ये आर्मी को पावर देता है कि आप किसी को भी शूट कर सकते हो, किल कर सकते हो, किसी के घर को सर्च कर सकते हो, या फिर किसी भी प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय कर सकते हो। कहाँ पर, डिस्टर्ब्ड एरियाज में। अब ये डिस्टर्ब्ड एरियाज कौन से हैं, जो कि होम मिनिस्ट्री बताएगी। जो हमारी होम मिनिस्ट्री है वो डिसाइड करती है कि कौन से इलाके भारत में डिस्टर्ब्ड एरियाज है। जो भी इलाके डिस्टर्ब्ड हो गए वहाँ पर जाकर सीधा आर्मी इस एक्ट के अकॉर्डिंग काम कर सकती है। क्या क्या कर सकती है, किसी को मार भी सकती है, सर्च भी कर सकती है घर को, और प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय भी कर सकती है। तो ये स्पेशल पावर है किसकी, आर्म्ड फोर्सेस की। इसमें हमारी आर्मी भी आ जाएगी, स्टेट पुलिस भी आ जाएगी, ठीक है, और ये सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस भी आ जाएगी, सारी आ जाएगी, ठीक है। और दूसरा क्या है कि ये आर्म्ड पुलिस फोर्सेस किसी को भी अरेस्ट कर सकते हैं बिना वारंट के। अब हर एक व्यक्ति को अगर किसी को पकड़ना है तो वारंट ज़रूरी होता है, लेकिन ये एक्ट पावर देता है इनको कि आप बिना वारंट के किसी को पकड़ सकते हो अगर आपको उस पर सस्पिशन भी है, थोड़ा सा भी अगर आपको ये है कि वो कुछ करने जा रहा है गलत, तो आप उसको पकड़ सकते हो। तो इसी तरीके से आर्मी ने और असम राइफल ने यहाँ पर इस एक्ट के अकॉर्डिंग ही एक्ट किया है कि उन्हें थोड़ी शंका हुई किसी पे और उन्होंने सीधा गोली चला दी और वहाँ पर लोगों की मृत्यु हो गई।
ठीक है, तो डिमांड की जा रही है कि इस एक्ट को हटाया जाए, जिससे कि अगर जैसे जिसने आर्मी और आसाम राइफल में अभी अटैक किया उनके ऊपर भी कार्रवाई हो सके। ठीक है, लेकिन अभी कोई कार्रवाई नहीं हो सकती आर्मी के ऊपर, क्योंकि आर्मी को स्पेशल प्रोटेक्शन है इस एक्ट की। और ये कौन से कौन से एरिया में होते हैं? डिस्टर्ब्ड एरियाज में। अब वो डिस्टर्ब्ड एरियाज कौन से कौन से हैं? रिसेंट में जो डिस्टर्ब्ड एरियाज है वो कौन से हैं? अरुणाचल प्रदेश, Nagaland, मणिपुर एंड असम। ये सारा इलाका डिस्टर्ब्ड एरिया है। तो यहाँ पर आर्मी अपनी इच्छा से एक्ट कर सकती है, किसी को भी पकड़ सकती है बिना वारंट के, गोलियाँ चला सकती है, कुछ भी कर सकती है। पहले क्या था, कुछ और एरियाज भी डिस्टर्ब्ड एरियाज में थे, जैसे कि पंजाब है यहाँ पर। तो जब नाइनटीन एटीज़ के करीब, यहाँ पर ये रहा पंजाब, नाइनटीन एटीज़ के करीब जब पंजाब के अंदर डिमांड उठी खालिस्तान बनाने की, एक अलग से देश बनाने की, तो उस समय पर पंजाब को भी इस एक्ट के अंडर ला दिया गया कि यहाँ पर भी आर्मी एक्ट कर सकती है अकॉर्डिंग टू this act. लेकिन बाद में पंजाब में सब कुछ शांत हो चुका है, तो अभी पंजाब के अंदर ये एक्ट लागू नहीं होता। तो ऐसे यहाँ पर स्टेट्स थी, ये हमारी त्रिपुरा ये रही, मेघालय ये रही, तो पहले इन स्टेट्स के अंदर भी ये एक्ट लागू था, लेकिन अब नहीं है। अब सिर्फ यहाँ पर है, इन चार स्टेट्स के अंदर है और एक जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। तो इन पाँच स्टेट्स के अंदर एफ एफ्सा एक्ट लगा हुआ है। तो यही लिखा है मैंने कि इन स्टेट में करंट में एक्ट लगा हुआ है और इनमें हट चुका है। ऐसे जम्मू एंड कश्मीर में भी लगा हुआ है। तो ये थी सारी खबर जो हमने इससे रिगार्डिंग देखी। और जो ये ग्रुप है एक मैंने बताया जो आपको एन एस सी एन, इससे ही भारत सरकार इस टाइम बात कर रही है वहाँ पर पीस अकॉर्ड के लिए। तो उसको कहते हैं नागा पीस अकॉर्ड, यानी जिससे शांति बरकरार की जाए Nagaland के अंदर। उसमें कौन कौन है? भारत सरकार है और ये ऑर्गेनाइजेशन है, ये आपस में बातचीत कर रहे हैं। लेकिन कुछ व्यक्ति अब भी ऐसे इस ऑर्गेनाइजेशन में जो अटैक करते हैं भारत सरकार की फोर्सेस के ऊपर, तो इसलिए फोर्स ने सोचा कि इन पे अटैक कर दिया जाए, लेकिन वो गलत खबर निकली और मृत्यु किसी और की हो गई। चलो अगली खबर पे चलते हैं। जी ट्वेंटी में क्या होता है, एक troika होता है। तो अगर पूछ लिया जाए troika क्या है, तो सिंपली क्या है, ये ग्रुप ऑफ थ्री होता है। किन तीन लोगों का ग्रुप है ये? जी ट्वेंटी में प्रेसिडेंट्स बनते हैं, ठीक है, प्रेसिडेंट बनते हैं हर साल। प्रेसिडेंसी घूमती रहती है बीस कंट्रीज के अकॉर्डिंग, ठीक है। अभी ये ग्रुप ऑफ थ्री का मतलब क्या है कि जो करंट में प्रेसिडेंट है, जो प्रीवियस प्रेसिडेंट था और जो नेक्स्ट प्रेसिडेंट होगा, उन तीन कंट्रीज़ को मिला के क्या कहते हैं, troika. तो भारत इस समय troika में एंटर कर चुका है। वो कैसे, क्या था, अभी G-20summit हुआ है 2021 में, तो उस समय पर जो प्रेसिडेंसी थी वो किसके पास थी, इटली के पास थी, जो कि 30 से 31 अक्टूबर के बीच हेल्ड हुआ है, अभी थोड़े दिन पहले ही हुआ है। तो ये था इटली वहाँ पर क्या प्रेसिडेंट था। अभी इटली की टर्म ख़त्म हो चुकी है और अभी इसी वेडनेसडे इंडोनेशिया की टर्म शुरू हुई है। तो प्रीवियस कौन था? इटली। करंट में कौन है? इंडोनेशिया। इंडोनेशिया अगले साल के लगभग दिसंबर तक रहेगा, क्योंकि दिसंबर में चेंज होता है, लगभग दिसंबर तक रहेगा। और फिर उस दिसंबर में यानी 2022 के दिसंबर में कौन आ जाएगा? भारत। तो इन तीनों को मिला के जो कि प्रीवियस प्रेसिडेंट था, करंट प्रेसिडेंट है और अपकमिंग प्रेसिडेंट है, इनको ही कहते हैं troika. ठीक है भाई, अभी थोड़ी और बातें जानते हैं। इटली ने इस साल हेल्ड किया क्या? जी ट्वेंटी का समिट। अगले साल कौन हेल्ड करेगा? इंडोनेशिया, क्योंकि अभी इंडोनेशिया रहेगा अगले दिसंबर तक, तो अगले अक्टूबर में सबमिट कौन हेल्ड करेगा? इंडोनेशिया। और उसकी थीम क्या है? रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रोंगर। ठीक है, इतनी बातें थी जानने की कि भारत 2022 में इसको गेन करेगा प्रेसिडेंसी को। अगली खबर जो है, अभी 4 दिसंबर गया और उसके उस दिन क्या होता है? Navy day. अभी Navy day मनाया क्यों जाता है? क्या था 1971 में, आप सबने सुना ही होगा, बांग्लादेश बना। अब जब बांग्लादेश बना उससे पहले क्या था, इसको कहते थे ईस्ट पाकिस्तान। ईस्ट पाकिस्तान, देखिए आज का जो पाकिस्तान है यहाँ पर है और यहाँ पर क्या है? बांग्लादेश। 1971 से पहले ये वाला जो इलाका था इसको ईस्ट पाकिस्तान कहते थे और इसको वेस्ट पाकिस्तान, और दोनों पे राज किसका था? पाकिस्तान का। लेकिन फिर यहाँ क्या हुआ, बांग्लादेश के जो आज के लोग हैं उनके ऊपर अत्याचार करता था ये वाला इलाका, ये वाला पाकिस्तान वाला इलाका। तो फिर भारत सरकार ने, इंदिरा गांधी ने क्या किया था, उस समय पर अटैक करवा दिया था कहाँ पर? इस इलाके पर, और पाकिस्तान को हरा के, इस वाले पाकिस्तान को हरा के इसको लिबरेट करवा दिया था, आज़ाद करवा दिया था। और फिर क्या बन गया था उन्नीस सौ इकहत्तर में? बांग्लादेश। तो वो ऑपरेशन जो नेवी ने चलाया था, यहाँ पर इधर पाकिस्तान में कराची लाई करता है, तो यहाँ से इंडियन नेवी यहाँ से गई और अटैक किया कराची के हार्बर पे, पोर्ट पे। और वो अटैक जब हुआ था वो 4 दिसंबर के करीब हुआ, 3 दिसंबर की रात और 4 दिसंबर के करीब, ठीक है। और उस ऑपरेशन का नाम क्या था? ऑपरेशन ट्राइडेंट। तो ऑपरेशन ट्राइडेंट में भारत की नेवी ने पाकिस्तान को बहुत बड़ी टक्कर दी और उनको हरा दिया एक किस्म से। तो नेवी अपने इतिहास को याद करने के लिए बहुत अच्छे तरीके से कि कितना अच्छे तरीके से वो लड़े थे, उन्होंने डिसाइड किया कि 4 दिसंबर को एज अ Navy day मनाया करेंगे। अब कुछ और खबरें देखते हैं जो न्यूज़पेपर में आई हुई है, जैसे कि अभी क्या हुआ है म्यांमार के अंदर। अभी मैं बात कर रहा था कि म्यांमार के बॉर्डर पे यहाँ पर असम राइफल लगी हुई है। तो थोड़े दिन पहले क्या हुआ था, फरवरी फरवरी 2021 में म्यांमार में डेमोक्रेसी हुआ करती थी और उस समय पर वहाँ की प्रेसिडेंट कौन थी?
ओंग सांग सू की। ठीक है, वहाँ की हेड हुआ करती थी म्यांमार की, ये इनकी फ़ोटो है। लेकिन फिर क्या हुआ, यहाँ पर म्यांमार के अंदर मिलिट्री जनता हुई। क्या? मिलिट्री जनता। अब मिलिट्री जनता क्या है, मिलिट्री ने टेक ओवर कर लिया म्यांमार में और इसको कैद कर दिया ओंग सांग सुई की को। ठीक है, और रिसेंटली क्या जजमेंट आई है कि इसको चार साल की जेल के लिए भेज दिया गया है। टोटल केस समझ गए आप क्या हुआ। फरवरी 2021 में मिलिट्री ने कब्जा कर लिया, इसको हटा दिया और अभी जजमेंट आई है कि मिलिट्री कोर्ट, वहाँ पे मिलिट्री कोर्ट एस्टैब्लिश हो चुकी है और मिलिट्री ने जजमेंट दी है कि इसको चार साल के लिए सज़ा दी गई है। अब ये जेल में रहेगी चार साल। क्यों दी है? कहा गया है दो साल की सज़ा तो इसलिए कि इसने मिलिट्री के खिलाफ बोला जब मिलिट्री ने टेक ओवर किया फरवरी में, और दो साल की सज़ा इसलिए कि इसने 2020 में इलेक्शन का प्रचार किया कोविड नाइन्टीन को उल्लंघन करते हुए। लेकिन असल में देखा जाए जब इसने प्रचार किया था तो इसने प्रॉपर मास्क पहन रखा था, सब कुछ था। तो ये तो देखा जाए तो आर्मी का यानी जनता, जनता यहाँ पर किसको डिनोट कर रहा है? मिलिट्री को, यानी मिलिट्री का एक षड्यंत्र है तो, और इसको कैद कर लिया गया है। तो ये खबर थी इसके रिगार्डिंग। एक इधर न्यूज़ आ रही है, वो क्या है, रसिया और इंडिया। क्या हुआ, छः दिसंबर को, छः दिसंबर की शाम को व्लादिमीर पुतिन आए और मोदी से मिलके गए। ठीक है, ये कौन है? रसिया के प्रेसिडेंट है और ये भारत के पीएम है। ठीक है, इनकी मीटिंग हुई दिल्ली में और पहली बार ऐसा हुआ कि टू प्लस टू डायलॉग हुआ। अब टू प्लस टू का मतलब क्या होता है कि दो मंत्री भारत के और दो मंत्री रसिया के। वो कौन से दो मंत्री? एक तो डिफेंस मिनिस्टर और दूसरे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर। ठीक है, कमेंट में लिखना आप भारत का डिफेंस मंत्री कौन है और एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर कौन है भारत का, कमेंट में लिखना जरूर। तो भारत का डिफेंस मिनिस्टर रशिया के डिफेंस मिनिस्टर से मिलेगा, भारत का एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर रशिया के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर से मिलेगा। वहाँ पर कहीं कहीं पर उन्हें फॉरेन मिनिस्टर भी कह देते हैं, भारत में उसको एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर कहते हैं, बाकी कंट्रीज में उसको फॉरेन मिनिस्टर कह देते हैं। तो ऐसे टू प्लस टू डायलॉग हुआ पहली बार भारत का, किसके साथ? रशिया के साथ। रशिया ऑल वेदर फ्रेंड है भारत का, बहुत पुराने समय से। कुछ डिसीजंस लिए गए, जैसे कि क्या, एक तो A K two zero three assault rifles. Bharat actual में क्या होता था, भारत अब तक क्या करता है, इंपोर्ट करता है अपने वेपन्स कहाँ से? रशिया से। लगभग साठ परसेंट भारत के पास जो वेपन्स है वो कहाँ से आते हैं? रशिया से आते हैं, लगभग साठ परसेंट। तो ऐसे भारत ने क्या सोचा कि कब तक हम ऐसे अपने वेपन्स को लाते रहेंगे, तो भारत ने क्या डिसाइड किया कि अब मैन्युफैक्चरिंग भारत में शुरू करेंगे, जैसे मेक इन इंडिया आपने सुना होगा। तो ऐसे भारत ने क्या कहा कि A K two zero three assault rifles हम बनाएंगे कहाँ? भारत में, और हेल्प कौन करेगा? रसिया।
तो एक तो एग्रीमेंट हुआ इसके regarding A K two zero three assault rifle के रिगार्डिंग, ठीक है। एक एग्रीमेंट्स हो रहे हैं कुछ प्रोजेक्ट्स के ऊपर, हाइड्रोकार्बन्स के ऊपर, हाइड्रोजन से रिलेटेड प्रोजेक्ट भी हुए हैं, हाइड्रोजन फ्यूल वगैरह। जैसे कि अगर आपने, अगर हाइड्रोजन फ्यूल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आता है, अगर आपको पता हो क्या होता है, पानी को इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है, यानी उसके अंदर से गुजारी जाती है बिजली, ठीक है, और पानी को तोड़ दिया जाता है हाइड्रोजन में और ऑक्सीजन में। ये जो हाइड्रोजन है ये एज अ फ्यूल यूज़ की जा सकती है हमारे व्हीकल्स के अंदर, कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं हम इसको फ्यूल के तौर पे, यानी पेट्रोल की जगह आप हाइड्रोजन को भी यूज़ कर सकते हैं। और जब ये बर्न होती है तो ज़्यादा पोल्यूशन भी नहीं होता। तो ये क्या है, बहुत इको फ्रेंडली है, इन्वायरमेंट के लिए बहुत बेनिफिशियल है। तो ऐसे प्रोजेक्ट्स पे कोलेबोरेशन करने के लिए यहाँ पर एग्रीमेंट हुए हैं। अब एक टर्म आती है ग्रीन हाइड्रोजन। अब ग्रीन हाइड्रोजन क्या होता है, मैंने कहा पानी के अंदर हम बिजली को गुजारेंगे, ठीक है। अब वो बिजली कोयले से भी बने हो सकती है, वो बिजली सूरज की एनर्जी से यानी सोलर पावर से भी बनी हो सकती है, या फिर वो हाइड्रो एनर्जी भी हो सकती है, जैसे आ, पानी से बनी हुई बिजली। आपने देखा होगा पानी से बनी हुई बिजली कैसी होती है, डैम्स में आ, मो, मोटर लगा के रखते हैं और जैसे पानी को गुजारते हैं वो मोटर रोटेट करती है और बिजली बनती है। तो इस तरीके से बिजली बनाने के बहुत सारे तरीके हैं। अब कोयले से बनाओगे तो पोल्यूशन होगा, लेकिन अगर वो बिजली जो यहाँ पर यूज़ की गई, जो इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर यूज़ करी इलेक्ट्रोलिसिस के लिए, अगर वो सोलर से बनी हो यानी सूरज की धूप से, या फिर वो हाइड्रो पावर से बनी हो पानी से, तो इसमें कोई पोल्यूशन नहीं हो रहा दोनों दोनों जगहों पे। तो ऐसी बिजली अगर पास करके पानी में से हाइड्रोजन बनाई जाए तो उसको क्या कहते हैं, ग्रीन हाइड्रोजन। तो ग्रीन हाइड्रोजन के ऊपर वर्ल्ड पूरा काम कर रहा है, जिससे कि ग्रीन हाइड्रोजन को प्रोड्यूस किया जाए बड़ी से बड़ी मात्रा में और विदाउट इफेक्टिंग इन्वायरमेंट आप उसको यूज़ कर सके। एक जो अलग खबर है, मतलब एक और खबर है जो वो है एस फोर हंड्रेड। अब ये क्या है, ये है defence system, missile defence system. S four hundred कैसे है, ऐसे लगा देंगे उसको, जैसे ही दुश्मन ने मिसाइल छोड़ी वो इधर आएगी और एस फोर हंड्रेड ये देखता रहेगा मिसाइल किधर से आ रही है और इधर से फायर कर देगा वो, और फिर उस मिसाइल को डिस्ट्रॉय कर देगा। तो भारत ने ये एस फोर हंड्रेड किससे लिया है, रसिया से लिया है। तो भारत ने क्या क्या किया है, एक तो A K two zero three assault rifle का एग्रीमेंट, एक S four hundred missile system Bharat ने किससे लिया है, रसिया से। अब देखिए रसिया की दुश्मनी है किससे, यूएसए से, अमेरिका से। तो अमेरिका ने यह कह रखा है कि अगर कोई रसिया से कुछ भी लेगा, अगर कोई देश रसिया से कुछ भी लेगा तो हम उस देश के ऊपर सैंक्शन ठोक देंगे। यानी अभी भारत ने रसिया पे से S four system, S four hundred system लिया है। तो यूएसए का एक एक्ट है जिसको कहते हैं कैटसा, Countering America adversary through sanctions act. CAATSA act क्या कहता है? काउंटर करो अमेरिका के एडवर्सरी को, एडवर्सरी यानी दुश्मन को, थ्रू सैंक्शन, सैंक्शन लगा के। तो जो देश रसिया से कुछ खरीदेगा तो अमेरिका उस पर ये कानून लगाएगा और उस देश के ऊपर सैंक्शंस रख देगा। अब सैंक्शंस क्या होता है? उस देश के ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शन लगा देगा, यानी अगर भारत में कोई चीज़ आएगी तो उस पर टैक्स बढ़ा देगा, यूएसए से कोई चीज़ आ रही है, या फिर ऐसे कुछ कर देगा सिस्टम कि भारत डॉलर में पेमेंट ना कर पाए ढंग से, तो भारत के ऊपर सैंक्शंस लगा सकता है कौन? अमेरिका। क्यों? क्योंकि भारत ने रसिया से S four hundred defence system खरीदा है। ठीक है भाई, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि भारत अमेरिका के दबाव में आके इस सिस्टम को ना खरीदता, क्योंकि हमें ये ज़रूरी है। भारत क्या करेगा, अगले दो तीन महीने में इसको पाकिस्तान बॉर्डर पे लगा देगा, किसको? S four hundred defence system को। और अगर कोई भी मिसाइल पाकिस्तान की तरफ से आएगी वो सेल्फ डिस्ट्रॉय कर देगा कौन? S four hundred. इसको ऐसे समझिए, इसराइल सुना होगा आपने एक देश, तो इसराइल में केस चलता रहता है किसका? इसराइल और पैलेस्टीन का। तो अगर आपने सुना हो, इसराइल के पास इतनी हाई टेक्नोलॉजी है कि अगर कोई भी मिसाइल उसके सिस्टम में आना एंटर करते हैं तो वहाँ पर क्या है, डोम की तरह है। इस इसराइल का क्या है, एक डोम है, यानी कोई भी अगर मिसाइल बाहर से आएगी तो इसराइल में ऐसी इस, इस इलाके के अंडर मिसाइल एंटर नहीं कर सकती, उससे पहले ही उसका जो डिफेंस सिस्टम है उसको डिस्ट्रॉय कर देगा मिसाइल को। तो ऐसी भारत भी इस दिशा में बढ़ रहा है कि बजाय कि दुश्मन हमारे यहाँ कोई मिसाइल भेज पाए, उससे पहले उसको मिसाइल को उड़ा दिया जाए। तो ये खबर थी रसिया के साथ। अगर कुछ और खबरें देखूँ मैं, क्योंकि आज काफ़ी दिनों बाद वीडियो बना रहा हूँ मैं, तो मैं सोच रहा हूँ काफ़ी चीज़ें कवर कर लूँ। ये सारा जो आर्टिकल है वो रशिया के ऊपर है, इसमें यही खबर, इसी, इसी, इसी के बारे में बात की गई है सारी, जो अभी मैंने डिस्कस किया है। और ये वाला जो था वो आर्मी के ऊपर है, जो अभी हमने डिस्कस किया था, और ये है म्यांमार के ऊपर, जो उसको लीडर को चार साल की सज़ा सुनाई गई है। ठीक है भाई, अब देखा जाए आज के लेक्चर को हम इतना ही रखते हैं, फिर और कभी बातें करेंगे अगले लेक्चर में। आप बताना, कमेंट में बताना जो लेक्चर आप चाहते हो कोई, तो उस पर लेक्चर बना दिया जाएगा। ठीक है, आप बताना। Thank you, hope and like it, share कर दिया करो भाई।